हलो एवरीवन, वेलकम टू सरोज मातेमाटिक्स टूटोरियल, मेरे यूट्यूब चैनल पर आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है स्क्रीन पर इस वक्त आपके सामने है, यूनिवर्सिटी, रिक्रूट्मेंट नोटिफिकेशन 2020, असिस्टेंट प्रोफेसर, असोसियेट प्रोफेसर और प्रोफेसर तो ये तीनों पोस्ट के लिए नोटिफिकेशन आई हुई है यूनिवरसिटी की तरफ से नोटिफिकेशन है यूनिवरसिटी ही रिक्रूट्मेंट करने वाली है थोड़ी इसके हाइलाइट्स हम देख ले ये appointment का nature क्या होगा ये contractual है या permanent post है ये regular basis पर है पर मन्त होगी जैसे मैंने आपको बताया है कि अगर आप इनिशली रैशनलाइज़ पे इसे बोलते हैं रैशनलाइज पे अगर 57,700 लेकर भी आप calculate करें तो HRA, DA, other allowances, etc. मिलाकर 75,000, more than 75,000 salary बनती है इसके अलावा associate professor की joining level 13A में होनी है जिसकी pay range है, ये in-hand salary, total salary नहीं है pay range है, इस पर और addition होते हैं HRA, dearness allowances, other allowances, etc. तो ये जो pay है, वो है 1,31,400 to 2,17,100 इसमें depend करता है, आपको क्या experience है आपकी PhD हुई है, या नहीं net हुआ है, वगरा उसके हिसाब से ये आपको decide करते है, finally तो जो professor की level है joining level वो 14 पर होनी है जिसकी pay range है, 144,200 to 2,18,200 पर month अगर qualification की बात की जाए, तो as usual क्योंकि जब 7th पर offer कर रहे होते हैं, तो net या set mandatory होता है तो master's degree in concerned subject with minimum of 55% and along with net या set या PhD होनी चाहिए तो अगर PhD है तो net set की जरूरत नहीं होगी चाहे किसी भी post के लिए आप apply कर रहे हों associate professor के लिए PhD mandatory होगी assistant professor के लिए set होना या net होना काफी होगा चले last date of application भी देख लें कि application करने की last date क्या है और किस तरीके से application करनी है तो जो last date for receipt of application है वो 16th March 2020 है, तो काफी वक्त है लेकिन यहाँ ध्यान दे, online application का provision इस website पर नहीं है online application नहीं है, यह आपको ध्यान देना है speed post या registered post से आपको अपको अपकी application डालनी है और उसमें क्या-क्या लिखना है, क्या mention करना है, वो सारी detail आप जाकर website पर ले सकते हैं यह मैंने website की link आपके साथ share किये, बहुत ही simple सी website बनी हुई है और यह जो दूसरी link है, यह advertisement की link मैंने share किये, यह दोनों link में आपको description box में या comment section में देने वाली हूँ और इसकी जानकारी मैं आपको खुद भी कुछ highlights आप तक पहुँचा दूँ इसके पहले आप मेरे चैनल को please subscribe करें, आपने friends के साथ share करें एक like तो बनता इस video को, क्योंकि मैं कुछ न कुछ time to time आपके लिए अच्छी और useful videos ही upload करती रहती हूँ इसके साथ ही bell icon को ज़रूर प्रेस कर लें, जिससे upload होने वाली सब भी videos की notification आपको वक्त पर मिलती रहे चले हम चलते हैं, website पर, official website पर जहां पर यह recruitment की notification आई हुई है, संबलपूर यूनिवरसिटी में फिलहाल हमें है, accredited with grade A by NAC second cycle तो यह अच्छी यूनिवरसिटी है, संबलपूर यूनिवरसिटी, यह ओडिसा में है, लेकिन आप कहीं भी किसी भी state से belong करते हों, तो आप apply कर सकते हैं यह scroll मैं धीरे धीरे, नीचे की तरफ scroll करें हूँ, यहाँ पर आप देख सकते हैं, 13 February 2020, detailed advertisement teaching post जैसे ही आप यहाँ पर click करते हैं, तो यह notification आपके सामने open होती है, जिसमें subjects mentioned किये हैं, साथ ही, क्या qualification है वगेरा भी mentioned है, हाला कि मैंने आपको सब कुछ बता दिया, लेकिन, subjects आप यहाँ से देख सकते हैं, कि किनके subjects के लिए, किनके departments में vacancies आई हुई हैं, चलिए इसके पहले हम देख ले, qualification, एक मिनट, संबलपूर University, जियोती, विहार, बुरला, www.suniv.ac.in, qualifications, term and conditions for recruitment of teaching positions in संबलपूर University, यह फटा-फट हम देख लें, departments, anthropology है, business administration, मुझे बहुत सार MBA students लिखते हैं, management के लिए कोई job नहीं है, क्या यह रही job, काफी सारी vacancies हैं, chemistry के लिए हैं, computer science के लिए, earth science के लिए, economics के लिए, English के लिए, history के लिए, home science, law वाले भी बहुत बार पूछते हैं, law के लिए कुछ नहीं है, क्या यह रही law के लिए, library science वाले भी बहुत पूछते हैं, उनके लिए भी job है, vacancies, political science and public administration के लिए, statistics, sociology और law college में हैं, तो फिर वहाँ पर law की जरुवत होगी, तो इस तरीके से काफ़ी, ऐसे subjects की recruitment है, जिनके मेरे comment box में बराबर आते रहते हैं, कि law की नहीं है, biotechnology के लिए नहीं है, तो यह सारी इस बार हमें मिल गई है, vacancies, इसकी ज़्यादा जानकरी में आपको अल्मोस्ट दे चुकी हूँ, फिर भी एक बार फटा फटा आप देख लें, यहां पर लिखा हुआ है, पॉइंट 3 में last date for receipt of online application है, 16th March 2020, by speed post और registered post only, इसके अलावा, जो qualification है, pay scale वो मैं आपको अल्रेडी बता चुके, level 10, 7th pay matrix scale वगरा, qualification essential और जो भी मैंने highlight आपको दी है, डीटेल में अगर आप interested हो, आपका subject match कर रहा हो, तो आप इसे go through करें, डीटेल में, यह ज्यादा नहीं 5 या 7 pages की PDF है, जिसे आप डीटेल में पढ़ सकते हैं, अगर आप interested हो और apply कर सकते हैं, यह अच्छी vacancy है, और फिर एक बार बता दूँ कि आप ने किसी भी Indian university से master's की हुई है, तो आप इसके लिए eligible हैं, और अगर net की हुई है तो, जहां तक बार-बार query आते comment section में कि हमने इस state से set किया है, set आप उसी state में use कर सकते हैं, lecturership या assistant professor के लिए जहां पर recruitment, जिस state से recruitment आई है, हाईवर अगर net है आपके पास, तो आप किसी भी Indian university में apply कर सकते हैं, तो set और net में यह बड़ा फर्क है, net national level पर होता है, और set state level पर आप जहां से, जिस state से set pass करते हैं, सिर्फ वहीं पर उसी state की vacancies के लिए, आपकी set qualification यह होती है, valid होती है, तो होप यह जानकार यह आपके लिए useful रही होगी, मैं इस तरह के useful videos लेके आपके पास लगातार आती रहती हूँ, आप अपने print के साथ इस video को share करें, एक like करें इस video को, और मेरे वापस आने तक आप सभी को best wishes, thank you very much.